अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ Chicken Jalfrezi ki recipe share कर रही हूँ। ये रेगुलर रेसिपी से थोड़ी सी डिफरेंट है क्योंकि इसमें मैंने Cream ऐड की थी और उससे इसका टेस्ट बहुत डिफरेंट और बहुत मज़े का हो गया था। चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे ली है boneless chicken और उसके अंदर हम अपने मसाले शामिल करेंगे। मसालों में शामिल है नमक, काली मिर्चें और कुटी हुई मिर्चें। फिर हम ऐड करेंगे यहाँ पे Chill sauce. थोड़ा स्पाइसी और टैंगी सा लिएगा तो उससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। फिर हम ऐड करेंगे सोया सॉस और लास्ट में हमने ऐड किया है Ketchup. एक प्याली भर के हमने Ketchup लेना है, तकरीबन four to six tablespoon ketchup है। सारी रेसिपी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी, आप वहाँ से भी ले सकते हैं। इसको मैरिनेट करके थोड़ी देर के लिए हम छोड़ देंगे। फिर एक पैन में हमने ऑयल गरम किया है, उसके अंदर हम ये वाली मिर्चें डालेंगे। कश्मीरी मिर्चें कहते हैं, आप गोल वाली मिर्चें भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा उनको फ्राई करेंगे। Onions डाली हैं cubes कट करके, दो से तीन सेकंड के लिए उनको फ्राई करेंगे। अब हम यहाँ पे शिमला मिर्च शामिल करेंगे। मेरे पास कलरफुल वाली थी तो मैंने ऐड कर दी। आप रेगुलर ग्रीन वाली जो होती हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। दो से तीन सेकंड इनको भी सौते करेंगे और फिर इस पैन से हम बाहर निकाल लेंगे सारी चीज़ें। ये अभी बाहर इसीलिए निकाल रहे हैं कि इसी पैन में हमने अपनी चिकन कुक करनी है और फिर हम ये सारी सब्जियां लास्ट में ऐड करेंगे ताकि इसका क्रंच बिल्कुल फ्रेश रहे। फिर सेम पैन के अंदर हमने थोड़ा सा ऑयल डाला है, Ginger garlic paste ऐड करके उसको दो से तीन मिनट सौते करेंगे। फिर यहाँ पे हमने ऐड कर दी हैं टमाटर कटे हुए। टमाटर को हमने दो से तीन मिनट ढक के बनाना है ताकि थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं तो उनको आपने बहुत अच्छे से कुक कर लेना है, मैश कर लेना है ताकि एक अच्छी सी ग्रेवी बन जाए। उसके बाद हम यहाँ पे अपनी मैरिनेट की हुई चिकन ऐड करेंगे और इसको फुल फ्लेम पे हमने कुक करना है और बीच-बीच में स्टर करते रहना है। यहाँ हमने अपनी चिकन ऐड कर दी है और इसको अब हम फुल फ्लेम पे पकाएंगे। तकरीबन दस से बारह मिनट लगेंगे चिकन पकने में क्योंकि चिकन ऑलरेडी मैरिनेट हुई हुई थी और बोनलेस है तो वो बहुत जल्दी कुक हो जाती है। बस आपने बीच-बीच में स्टर करते रहना है तो उससे ये होगा कि टमाटर जो बन रहे हैं हमारे उसका मसाला भी बहुत अच्छे से बन जाएगा। यहाँ पे आप अपने नमक मिर्च चेक कर सकते हैं, अगर आपको कम या ज़्यादा लगे तो आप एडजस्ट कर लें। जब ग्रेवी का पानी बहुत अच्छे से खुश्क हो जाए, ऑयल सेपरेट होने लगे तो इस स्टेज पे हम यहाँ पे Cream ऐड कर देंगे।
4 tbsp मैंने नॉर्मल Cream ली थी जो टेट्रा पैक की होती है। वो ऐड करने के बाद हमने इसको थोड़ी सी भुनाई करनी है। जब चिकन फुली कुक हो जाए और ग्रेवी भी आपकी बिल्कुल रेडी हो जाए, जब आपको लगे कि भाई आपका सालन रेडी है, तो उस वक्त आपने सारी सब्जियां ऐड करनी है। दो मिनट आपने इसको बहुत अच्छे से तेज़ आंच पे मिक्स करना है और बस गरम-गरम राइस के साथ सर्व करें। रेसिपी पसंद आए तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।